तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप पिकसाट एप की मदद से इस तरह की फोटो आडिटिंग कैसे कर सकते हो वीडियो बहुत जीदा इंट्रेस्टिक होना वाली है तो प्लीज सुरू से लेगे लाश्ट तक जरूर देखना क्योंकि इस वीडियो में हमन करेंगा उससे दबा लेना ताकि आगे से जब भी में कोई नई वीडियो अप्लोड करें तो उसकी नौड़ी पेकिसन आपको सबसे पहले मिले और आप सारी वीडियो को सबसे पहले वर्च कर पाएं इस वीडियो को सूरू करने से पहले आप से क्लिक वेस्ट है अगर आभ तो दोस्तों जैसा के आप देखफ़ार हों कि Pixart एप के अंदर हमने इस फोटो को ओपन कर लिया है अपको भी अपनी फोटो को Pixart एप के अंदर ओपन करने के बाद आपको Tools पे क्लिक करना है आपको यहां पे क्रिположन करने के बाद यहां आपको फोल्ट नमबर में मिलेगी स saturation इससे आपको increase कर देना है लगबख 80 के राउंड उसके बाद clarity और contrast को भी 20 के राउंड आपको दोनों और रखने ना है उसके बाद यहाँ Eraser पर किलीक करना है ठीक है मैं Eraser पर किलीक करता हूं और उसके बाद रिमोब करना है यानी कि जो भी कलर होगी वह कलर और बहुत दीप में दिखेगी तो अगर अगर हमारे फेस पे ठोड़ी सी भी रेड नेस होगी तो पूरा रिड रेड कलर की यसी लिए हमने एड एरेस करना है उसके बाद उपर ंके मार्क पे क्लिक करके डन कर लेना है तो इतना हो जाने के बाद आप देख पाऊगे कि यहां पर हमारी फोटो में एक अच्छी सी क्वालीटी आ चुकी है उसके बाद यहां जाएंगे हम effects पे जाने के बाद आपको यहां पर बहुत से एफेक्ट मिल जाएंगे, आपको सबसे last में जाना है, यहाँ आपको मिलेगी colors तो आपको colors वले option में आ जाना है यहाँ पर click करने के बाद यहाँ आपको मिलेगी color replace जो कि third number पे है तो आपको color replace पर click करना है उसके बाद इस round से shape मिलेगा और इसके बिच में एक plus का icon मिलेगा तो इस plus का icon का अपने background के किसे एक color पे ले जागा छोड़ देना हो जो कि आपके background में सबसे ज़्यादा color दिख रहा हो उसके बाद replace hue को आपको पूरा left side के और लेकर चले आना है तो वैसे में आपके background का color red हो जाएगा ठीक है तो आपको मिलेगी saturation तो saturation की आपके amount को देख लेना है कि आपको इसके amount को कितना रखना है कितना नहीं रखना है यह decide करने के बाद simply आपको eraser को select करके अपनी face से erase कर देना है जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि saturation से हमारे face और hand की जो भी थोड़ी सी भी redness होती है तो वह पूरा red rate दिखने लगती है background तो होती है तो background से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता और simply sign के mark पे click करके done कर देना है ठीक है guys तो यहाँ पे इतना काम completely होता है finish और हमारी photo यहाँ पे हमारी pixar tap में थोड़ा सब फस रही है बिकोज हमारा phone जो है hang करता है थोड़ा थोड़ा उसके बाद यहाँ से हम जाएंगे tools पे tools पे आने के बाद आपको फिर से जाना होगा adjust में adjust पे हम करते हैं click इस पे click करने के बाद आपको यहाँ से fourth number वाले option में यानि कि saturation में आ जाना है situation को आपको minus कर देना है आप अपने हिसाब से देख लेना और brightness को plus कर देना है इससे क्या होगा कि हमारी face white हो जाएगी simply अब आपको eraser पे click करना है याद रहे कि यह effect हम अपने सिर्फ face और hand पे ही देंगे तो यहाँ से eraser को select करने के बाद यहाँ invert पे clean करेंगे और अपनी photo को zoom करेंगे और सिर्फ इसे अपने hand पे और face पे चलाएंगे यानि कि इस brush को हम अपने hand और face पे चलाएंगे ताकि हमारा hand और face जो है white हो सके उसके बाद उपर एक sign का mark मिलेगा left side में उपर तो simply इस पे click करके done कर लेना है तो finally हमारी photo यहाँ पे edit हो चुकी है तो इस तरीके से आपको अपने photo को edit करना है मुझे उमीद है कि ये video आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी अब आपको simply draw पे click करना है यहाँ draw टोल मैने के बाद उपर draw होगा लिखा उस पे click कर देना है draw पे click करने के बाद इस photo को save करेंगे यहाँ three dot की icon मिलेगी एक option मिलेगी इस पे click करेंगे और नीचे आपको second number पे मिलेगी save image तो इस पे click करके हम अपनी photo को gallery में save कर लेंगे तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपनी photo को edit करना है मुझे उमीद है कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए साथ ही अपने भाई की चैनल को सब्सक्राइब करके notification bell और कियागा थाकि आगे से इस ते भी कमाल की वीडियो आया है तो आप